अगर आप इस कहानी का पिछला भाग देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और साथ में comment बॉक्स में पिन भी कर दूंगी, तो आप वहां से भी जाकर देख सकते हैं। आज आराध्य बिना पलके झपकाए सामने देखे जा रहा था कि आज सच में उसका सपना पूरा हो रहा है, जिसको उसने सोते जागते उठते बैठते हर टाइम इमेजिन किया था। आज उसके सामने दुल्हन के रूप में खड़ी थी। अचानक से तेज़ म्यूजिक ने उसका ध्यान खींचा और देखा तो सामने सब डांस कर रहे थे। आराध्य आगे आकर अपना हाथ आगे किया तो रुद्राक्षी ने अपना हाथ उसके हाथ में रख दिया। सब एक साथ हूटिंग करने लगे तो उसने रुद्राक्षी को गोद में उठा लिया। उसके ऐसे रिएक्शन से सब और तेज़ हूटिंग करने लगे। आराध्य लाकर बीच में उसे अच्छे से उतारते हुए उसके सामने खड़ा हो गया। सोनी ने लाकर दोनों को जयमाला दिया। बाकी सारे घर वाले भी अगल बगल खड़े थे। रुद्राक्षी ने जैसे ही जयमाल डालने के लिए हाथ आगे किया, राहुल, मुकुल, निकेतन ने आराध्य को ऊपर उठा लिया। रुद्राक्षी ने आराध्य को देखा, फिर अगल बगल सबको देखते हुए बोली, एक काम कीजिए आप लोग इन्हें ऐसे ही टांगे रहिए, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं बैठ जाती हूँ कुछ देर तक। आराध्य बोला, भाई छोड़ो यार, क्यों मेरी नैया डुबा रहे हो? राहुल मुकुल उसे नीचे उतारते हुए, फट्टू कहीं का, अभी से डर गया, आगे क्या होगा इसका। आराध्य रुद्राक्षी के सामने झुकते हुए बोला, यार अब तो मान जाओ। रुद्राक्षी ने उसके गले में माला डाल दिया तो अब जल्दी से उसने भी जयमाल रुद्राक्षी के गले में डाल दिया। फिर दोनों ने अपने सभी बड़ों का आशीर्वाद लिया। कुछ देर तक दोनों का फोटो सेशन हुआ और थोड़ी बहुत मस्ती करने के बाद कुछ खाने पीने को बोला गया तो सब आकर एक टेबल पर बैठ गए। कुछ देर में चेंज करने के बाद दोनों की शादी के लिए मंडप में बुलाया गया। बाकी सब लोग भी अगल बगल ही बैठे हुए थे। संतोष जी और शालिनी को कन्यादान के लिए बुलाया गया तो दोनों लोगों की आंखें भर गई। सच में ये पल काफ़ी नाजुक था दोनों लोगों के लिए। कुछ देर बाद धीरे धीरे शादी की सारी रस्में, फेरे और सिंदूरदान होने के बाद महापंडित जी ने दोनों को सबका आशीर्वाद लेने के लिए बोला। आराध्य और रुद्राक्षी ने वहाँ जितने भी बड़े थे सबका आशीर्वाद लिया। शालिनी जी ने राधिका और बाकी सबको आराध्य और रुद्राक्षी को अंदर ले जाने के लिए बोला तो सब उन दोनों को अंदर लेकर चले गए। नंदिनी शालिनी जी के हाथ को अपने हाथ में लेते हुए बोली, भाभी आपकी बेटी हमारे यहाँ भी बेटी ही रहेगी। जितना हम आराध्य से प्यार करते हैं उससे कहीं ज़्यादा सम्मान मीठी को मिलेगा, इतना वादा करते हैं आपसे। शालिनी जी ने हाथ जोड़ लिया। कुछ देर बाद विदाई की रस्म होनी थी। संतोष जी एक तरफ खड़े थे कि कहीं वो आज कमज़ोर ना पड़ जाएं अपने जिगर के टुकड़े को जाते देख। शालिनी अपने आप को संभाले इधर उधर ज़बरदस्ती लगी हुई थी, लेकिन कुछ देर बाद जैसे ही सबने कहा विदाई का समय हो चुका है, उनके आंखों से गंगा जमुना बह चली। क्यों भगवान ने या फिर इंसान ने ये रीत बनाई, क्यों बेटियां कुछ भी कर ले वो आखिर दूसरे के घर ही जाती हैं।
सिमी जी, रेणु जी उन्हें संभाल रही थी, लेकिन फिर भी आज उनका दिल ही जानता था वो कितनी बेबस थी। नंदिनी अवंतिका पहले ही घर जा चुकी थी, बाकी के लोग आराध्य के साथ निकलने वाले थे। रुद्राक्षी ने जैसे ही हॉल में कदम रखा, अपने अम्मा बाबूजी को देखकर आज वो खुद को भी नहीं रोक पाई और शालिनी जी से लिपट कर बेआवाज़ रो पड़ी। पहली बार सब उसे रोते देख रहे थे, आज सबकी आंखें नम थी। कुछ देर बाद राधिका बिनी ने उसे शालिनी जी से दूर किया और बाहर चलने को बोली तो संतोष जी आकर उसके आंसू पोंछते हुए उसका सर चूम कर बोले, मीठी अब नहीं बच्चा, वरना हम आराध्य को घर जमाई बना लेंगे। बोलते हुए भी वो खुद रो पड़े। कुछ देर बाद उन्होंने खुद को संभाला और उसे गाड़ी में बैठाते हुए बोले, अपना ख्याल रखना बच्चा, अम्मा बाबूजी की जान हो तुम। आराध्य उनके गले लगते हुए बोला, पापा मैं ख्याल रखूँगा, आपको शिकायत का कोई मौका नहीं दूंगा। फिर बलदेव जी अविरल ने भी सबसे चलने के लिए आज्ञा लिया और बाकी बचे सब लोग वहाँ तीन चार गाड़ियों से घर के लिए निकल गए। अंकुर संतोष जी को पकड़े खड़ा था। बिनी, राधिका, सोनी, कविता, सिम्मी जी सब लोग शालिनी को संभाल रहे थे। कुछ देर बाद सब लोग अंदर आ गए। घर में इतने लोग थे फिर भी घर सूना हो चुका था एक इंसान के चले जाने से। कितना फ़र्क पड़ता है, आज फिर हर कोई यही बोल रहा था। कुछ देर बाद बिनी ने सबके लिए चाय बनाई और ज़बरदस्ती सबको पिलाया। आज वो एक बहू होने का फ़र्ज बहुत अच्छे से निभा रही थी। अंकुर उसे देख रहा था। आज उसे विनी पर प्राउड हो रहा था। कितनी बड़ी गलती कर रहा था वो उसे सज़ा देकर, जो कि उसने किया ही नहीं था। एक लड़की अपना सब कुछ छोड़कर अपने पति के भरोसे आती है और जब उसे ये पता चले कि वही उसका नहीं है तो क्या बीतती होगी उस पर। सोचते हुए उसकी आंखें भर आई तो वो जल्दी से अपने रूम में चला गया। कुछ देर बाद बिनी ने उसे हर तरफ देखा। जब वो नहीं मिला तो ऊपर अपने रूम में आई। देखा तो वो बालकनी में खड़ा सामने देख रहा था। विनी अंदर आते हुए, अंकुर तुम यहाँ क्या कर रहे हो, नीचे चलो, चाचा जी को ज़रूरत है तुम्हारी। अंकुर कुछ नहीं बोला। विनी उसके हाथ पर अपना हाथ रखते हुए बोली, अंकुर क्या हुआ? और हर लड़की को एक ना एक दिन अपना सब कुछ छोड़कर जाना पड़ता है, और सोचो मीठी तो यहीं पर है, जब मर्जी तब आ जा सकती है। अंकुर घूमकर उसके गले लग गया। बिनी उसके पीठ पर हाथ रखते हुए बोली, हम्म तो अभी से इतनी चिंता हो रही है। अंकुर अपनी पकड़ उस पर कसते हुए बोला, thank you मेरी लाइफ में आने के लिए, thank you so much, I love you. Bini बोली, हम्म वो तो आना ही था, अगर मैं नहीं आती तो तुम्हारे जैसे बुद्धू को संभालता कौन। आराध्य रुद्राक्षी को लेकर अपने घर के बाहर खड़ा था। बाकी सब लोग पहले और कुछ उसके साथ आ चुके थे। नंदिनी ने आराध्य को आने के लिए बोला तो रितिका आगे आकर रुद्राक्षी को चलने में हेल्प करने लगी। आराध्य ने भी उसका हाथ पकड़ लिया और दरवाजे पर आया तो नंदिनी ने आरती उतारी और कलश गिरा कर अंदर आने को बोली। तब तक रितिका आगे आते हुए बोली, ऐसे कैसे अंदर भाई, पहले मेरा गिफ्ट दीजिए फिर आप दोनों अंदर आइए, मोस्ट welcome है आप दोनों का।
आराध्य अवंतिका को देखते हुए बोला, भाभी, इसे दो चार रुपए दे दीजिए ना, बच्ची है, चॉकलेट खा लेगी। अविरल बोला, भाई देख, क्यों परेशान कर रहा है इसे और साथ में मीठी को भी खड़ा करके उसका पैर दर्द बढ़ा रहा है। आराध्य मुँह बनाते हुए उसे एक पैकेट पकड़ा दिया तो रितिका साइड हो गई। रुद्राक्षी अब सामने कलश गिराकर अंदर आई। नंदिनी जी ने बुआ के साथ मिलकर कुछ रस्में किया और उसे आराम करने को रितिका के साथ रूम में भेज दिया। रितिका उसे लेकर रूम में आई तो रुद्राक्षी बैठते हुए बोली, thank you यार, कितना कॉम्प्लिकेटेड है ये सब, मुझे तो अब नींद आ रही है। रितिका बोली, भाभी पहले फ्रेश होकर चेंज कर लीजिए, तब तक मैं कुछ खाने के लिए लेकर आती हूँ और शाम को रिसेप्शन है तो उसके लिए भी आपको तैयार होना है। रुद्राक्षी उठते हुए बोली हम्म, मैं चेंज कर ले रही हूँ, लेकिन अभी भूख नहीं है, बाद में कुछ खा लूँगी। रितिका बोली, लेकिन? रुद्राक्षी बोली, सच में अभी भूख नहीं है, जब होगी तो खा लूँगी। अवंतिका आते हुए बोली, अच्छा ठीक है, भूख नहीं है तो चाय ही पी लो, मैं भिजवाती हूँ, तब तक फ्रेश हो जाओ। रुद्राक्षी बोली, thank you भाभी, लेकिन आप इतना क्यों दौड़ रही हैं, अब आपको आराम करना चाहिए ना। अवंतिका बोली, अब तो तुम आ गई हो तो मुझे तो अब आराम ही करना है, आओ जल्दी से चेंज कर लो। तो रुद्राक्षी चेंज करने चली गई। अवंतिका रितिका के साथ बाहर चली गई। कुछ देर में रुद्राक्षी बाहर आई। उसने ब्लू कलर की प्लेन शिफॉन साड़ी पहना था। कुछ देर में रितिका आकर उसे चाय देकर आराम करने को बोलकर बाहर चली गई। रुद्राक्षी ने चाय पिया और लेट गई। रात भर जागने की वजह से उसे जल्दी से नींद आ गई। आराध्य भी चाय पीकर सोफे पर बैठा था कि उसका फ़ोन बजा। देखा तो मुकुल का था तो उठाते हुए बोला, हम्म क्या हुआ? मुकुल बोला, भाई जाग रहा है तो बाहर आ जा, हम तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। आराध्य बोला, आ रहा हूँ। बोल कुछ देर में बाहर आया तो सब उसी का इंतज़ार कर रहे थे। उसके बाहर आते ही सब बिना उसे कुछ बोलने का मौका दिए उसे अपने साथ ले गए। शाम को राधिका, सोनी, बलदेव जी अविरल रिसेप्शन की तैयारी में बिजी थे। बाकी सब लोग शाम को आने वाले लोगों में। रुद्राक्षी सो रही थी। शाम को राधिका, सोनी, बिनी और कविता को नंदिनी जी ने पहले ही फ़ोन करके बुला लिया था। राधिका रुद्राक्षी के रूम में आई तो वो सो रही थी। बिनी बोली, वाह भाई, यहाँ ये सो रही हैं और वहाँ हम लोग परेशान हैं कि नया घर नए लोग, कहीं कोई दिक्कत ना हो। राधिका बोली, यार देखना कितना मासूम लग रही है, सच में शादी के बाद एक लड़की का एक अलग ही रूप दिखता है। बिनी बोली, हटो यार तुम सब, मुझे जगाने दो। मीठी मीठी उठो यार, कितना सोना है। रुद्राक्षी ने जैसे ही आवाज़ सुनी आंखें खोलकर सबको देखते हुए बोली, गुड मॉर्निंग, इतनी सुबह सुबह तुम सब तैयार क्यों हुए हो? सबने एक दूसरे को देखा, फिर उसे देखते हुए बोले, ओ हेलो मैडम, होश में आइए, रिसेप्शन है आपका और सुबह नहीं रात होने वाली है, तो उठिए, आपको तैयार कर दे, सब लोग आने वाले हैं। रुद्राक्षी बैठते हुए बोली, मैं भारी तो कुछ नहीं पहनने वाली। अवंतिका अंदर आते हुए बोली, हम्म हम सबको पता चल चुका है आपको भारी नहीं पसंद, तो साड़ी पहन लो और ये ज्वेलरी।
रुद्राक्षी बोली, भाभी, ज्वेलरी की क्या ज़रूरत है, ये पहना तो है। अवंतिका बोली, मीठी, आज रिसेप्शन है तुम्हारा तो ज़्यादा ना सही, उतना तो पहनना ही पड़ेगा ना कि देवर जी की नज़रें तुम्हारे पर ही थम जाएँ। बिनी बोली, वो तो वैसे भी आज घायल होने वाले हैं भाभी, उसकी चिंता आप बिल्कुल मत कीजिए। रुद्राक्षी ने उसे घूरा तो अवंतिका उसे तैयार करने को बोल बाहर चली गई। बिन्नी साड़ी उसके सामने करते हुए बोली, ओ हेलो मैडम, आप घूर क्या रही हैं? चलिए चेंज करके आइए, हम तैयार कर दें आपको, उसके बाद देखिएगा। रुद्राक्षी सर झटक कर साड़ी लेकर चेंज करने चली गई, लेकिन सुबह तो इधर उधर जोड़ कर पहन लिया था, लेकिन अब ये साड़ी उससे हो ही नहीं रहा था। कुछ देर बाद वैसे ही लपेट कर बाहर आ गई। राधिका बोली, क्या हुआ? रुद्राक्षी बोली, यार ये हो ही नहीं रहा है। बिनी हँसते हुए बोली, मतलब तो सुबह किसने पहनाया था, हमारे जीजा जी ने? रुद्राक्षी खींचते हुए बोली, चुप करो यार, वो तो ऐसे ही पहन लिया था। राधिका बोली, रुक जाओ, मैं पहना देती हूँ। बोल उसे साड़ी पहनाई और ज्वेलरी के साथ उसका हल्का मेकअप किया। कुछ देर में वो तैयार हो गई तो उसे याद आया, फिर राधिका को देखते हुए बोली, अम्मा बाबूजी भी आए हैं तुम लोगों के साथ? बिनी बोली, नहीं, लेकिन आने वाले ही होंगे। रुद्राक्षी उसका हाथ पकड़कर, बिनी कहने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन प्लीज़ उनका ध्यान रखना। बिनी बोली, ये भी कोई कहने की बात है, तुम निश्चिंत रहो, हमारे रहते उन्हें कोई दिक्कत नहीं होगी, हम सब उनका पूरा ध्यान रखेंगे और तुम हो ही दिन में एक बार ऑफिस जाते वक्त या फिर आते वक्त आ जाना। रुद्राक्षी बोली, हम्म ये सही है। रितिका अंदर आते हुए, भाभी आप तैयार हो गई हैं तो चलिए सब बाहर आपका इंतज़ार कर रहे हैं। रुद्राक्षी सबके साथ बाहर आ गई, सबने उसे स्टेज पर छोड़ा और नीचे आ गए। संतोष जी और शालिनी आकर उससे मिले तो दोनों लोगों को उसे खुश देखा तो उन्हें कुछ हद तक शांति मिली। धीरे धीरे बारी बारी आकर सब मिल रहे थे। सबके मिलने मिलाने में ही काफ़ी टाइम हो चुका था तो अविरल ने सबको खाना खाने को बोल दिया। रुद्राक्षी भी सबके साथ बैठी। आज शालिनी जी ने पहला निवाला उसकी तरफ बढ़ाया तो उसकी आंखें छलक आई। शालिनी जी बोली, रोना नहीं, आज से अपने लाइफ की एक अच्छी शुरुआत करना है और खुश रहना बच्चा, क्योंकि हमने हमेशा अपने बच्चे की खुशी चाहिए है और वैसे भी हम तो पास में ही हैं, जब भूख लगे या मेरी डांट खाने का मन हो आ जाना। तो सबने अब हंस दिया। कुछ देर में संतोष जी और शालिनी रुद्राक्षी को समझा कर बाकी सबसे आज्ञा लेकर अंकुर के साथ अपने घर चले गए। मिंटू को कुछ काम था तो वो भी कविता को लेकर घर के लिए निकल गया। बिनी, राधिका, सोनी, रितिका ने रुद्राक्षी को उसके रूम में छोड़ा और ढेर सारी बातें बताकर रितिका को छोड़ बाकी सब अपने घर के लिए निकल गए। रुद्राक्षी ने रूम देखा, एकदम उसके रूम की तरह ही डेकोरेट किया गया था। मतलब आराध्य ने जानबूझकर उसके रूम की तरह ही अपने रूम को डेकोरेट करवाया है। पूरे रूम को गुलाब, कैंडल और बैलून से सजाया गया था। सामने सुंदर सी बालकनी भी थी। रूम भी काफ़ी बड़ा था। इस रूम में वो शायद पहली बार आई थी, इसलिए उसे देख रही थी। आराध्य बाहर से कब से भागना चाह रहा था, लेकिन आज उसके दोस्त उसे छोड़ ही नहीं रहे थे। काफ़ी देर से अविरल जब देखते देखते थक गए तो उनके पास आते हुए बोले, आराध्य चलो, मुझे तुमसे कुछ काम है।
राहुल बोला, भाई, कम से कम आज। अविरल ने उसे देखा तो वो हँसते हुए बोला, मुझे नींद आ रही है, मैं चलता हूँ, बोलकर भाग गया। अविरल आराध्य को देखते हुए बोला, जाओ अंदर, अभी तक यहाँ क्या कर रहे हो? आराध्य बोला, भाई वो। अविरल बोला हम्म अब जाओ। आराध्य उसके गले लगते हुए बोला, thank you भाई सबसे बचाने के लिए। बोल अब जल्दी से अपने रूम की तरफ़ चला गया, लेकिन जैसे ही दरवाजे पर पहुँचा, रीतिका हाथ बांधे खड़ी उसी का इंतज़ार कर रही थी। आराध्य बोला, अब क्या हुआ? तुम यहाँ क्या कर रही हो? चलो हटो, तुम्हारी भाभी अकेले होंगी ना, तुम सो जाओ जाओ। रीतिका बोली, भाई आप ऐसे नहीं जा सकते, पहले गिफ्ट दो। आराध्य बोला, अभी सुबह तो दिया था। रीतिका बोली, वो सुबह का था, मुझे अभी के लिए चाहिए। आराध्य बोला अच्छा ठीक है, जाओ, तुम्हारे रूम में रखा हुआ है। रीतिका बोली, सच में? आराध्य बोला हम्म। तो रीतिका उसे गुड नाइट बोलकर अपने रूम की तरफ़ चली गई। आराध्य अब अंदर गया और दरवाज़ा बंद करके जैसे ही मुड़ा तो धड़कने जैसे थम सी गई। पूरा रूम काफ़ी खूबसूरत से सजाया गया था और ऊपर से आज उसकी मोहब्बत उसके रूम में थी। कुछ देर तक तो वो पूरे रूम को देखता रहा, फिर पूरे रूम में नज़र दौड़ाने के बाद आखिर में नज़रें जिसकी तलाश में थी वो नहीं मिली तो थोड़ा परेशान होकर इधर उधर देखने लगा कि बाथरूम का दरवाज़ा खुला, रुद्राक्षी बाहर आई और जैसे ही दोनों की नज़रें मिली कुछ देर के लिए जैसे दोनों खुद को भूल गए। कुछ देर तक एक दूसरे को देखने के बाद आराध्य उसके पास आया। रुद्राक्षी अभी भी वैसे ही खड़ी थी, लेकिन नज़रें अब झुक चुकी थी। आराध्य उसे लाकर बेड पर बैठाते हुए उसके सामने बैठकर बोला, तो क्या आज मुझे इजाज़त है अपने जान को जी भर कर देखने का? रुद्राक्षी ने उसे देखा तो धड़कनें कुछ ज़्यादा ही तेज चलने लगी। घबराहट से वो इधर उधर देखने लगी। आराध्य उसका चेहरा पकड़कर सामने करते हुए बोला, मुझे डिस्टर्ब हो रहा है और आज मुझे कोई डिस्टरबेंस नहीं चाहिए, बहुत इंतज़ार किया है इस वक्त का। फिर कुछ रुक कर अलमारी से एक गिफ्ट बॉक्स लाकर उसे देते हुए बोला, मेरी तरफ़ से शादी के बाद का पहला तोहफा। रुद्राक्षी ने गिफ्ट देखा, फिर जैसे ही रखने को हुई आराध्य उसका हाथ पकड़कर रोकते हुए बोला, देखना नहीं है। रुद्राक्षी ने खोल कर देखा तो उसमें एक सुंदर सा ब्रेसलेट था। आराध्य उसे अपने हाथ में लेकर पहनाते हुए बोला, मुझे जो समझ आया ले लिया, अगर नहीं पसंद हो। रुद्राक्षी बोली, नहीं ठीक है, मतलब पसंद है मुझे। आराध्य मुस्कुराते हुए बोला, और मैं? बोल उसे देखने लगा। रुद्राक्षी ने उसे देखा, फिर बिस्तर पर सही से बैठते हुए बोली, मुझे नींद आ रही है और मुझे लगता है अब आपको भी सो जाना चाहिए। आराध्य जल्दी से उसका हाथ पकड़कर अपनी तरफ़ खींचते हुए बोला, ऐसे कैसे नींद आ रही है यार, और मुझे तो बिल्कुल नींद नहीं आ रही है और आज तो हमारी। बोलते बोलते रुक कर रुद्राक्षी को देखा जो उसे ही देख रही थी और जैसे ही दोनों की नज़रें मिली रुद्राक्षी ने आँखें बंद कर लिया।
आराध्य अब उसकी तरफ बढ़ते हुए बोला, तो आपको नींद आ रही है, कोई बात नहीं, मैं भगा दूंगा। और मैंने तो पहले ही बोला था मेरे घर आने के बाद पता चलेगा मैं आपसे कितना प्यार करता हूँ। बोल उसके नज़दीक बढ़ा, लेकिन रुद्राक्षी हड़बड़ा कर जल्दी से पीछे हटते हुए बोली, मुझे मुझे सच में नींद आ रही है। आज उसे इतना घबराहट क्यों हो रही थी, ये बात उसे भी समझ नहीं आ रही थी, या शायद समझ भी आ रही थी तो भी आज वो कुछ नहीं कर सकती थी। आराध्य उसका हाथ पकड़कर अपने सीने से लगाते हुए बोला, पता चला इस दिल का हाल। रुद्राक्षी अब आगे बढ़कर उसके सीने से लग गई, क्योंकि दोनों की सिचुएशन शायद सेम थी, इसलिए दोनों एक दूसरे की सिचुएशन समझ रहे थे। फिर भी प्यार चाहे जितना भी क्यों ना हो, किसी भी रिश्ते को अचानक से आगे बढ़ाना शायद दोनों के लिए कभी-कभी मुश्किल हो जाता है। इसलिए कुछ देर बाद दोनों ने आज सोना ही बेहतर समझा, क्योंकि वक्त भी काफ़ी हो चुका था और सुबह घर में पूजा भी थी। रुद्राक्षी आराध्य के सीने से सर लगाकर अब सुकून से सो गई और आराध्य ने भी उसे वैसे ही लेकर आंखें बंद कर लिया। सुबह सात बज रहे थे कि अचानक आराध्य की आंख खुली। देखा तो रुद्राक्षी अभी भी वैसे ही सो रही थी। चेहरे पर मासूमियत देखकर उसके सर को प्यार से चूम कर बोला, गुड मॉर्निंग जान, आज से हमारी गुड मॉर्निंग ऐसे ही होगी। रुद्राक्षी ने जैसे ही करवट बदला, आराध्य वापस से उसे अपनी तरफ करते हुए बोला, अभी तो मैंने जी भर कर देखा भी नहीं और आपको भागने की प्लानिंग भी हो गई। रुद्राक्षी को जैसे ही याद आया उठकर बैठ गई। देखा तो आराध्य उसे ही देख रहा था। रुद्राक्षी बोली, आपने मुझे उठाया क्यों नहीं, मुझे लेट हो गया ना। आराध्य उसका हाथ पकड़कर रोकते हुए, कोई लेट नहीं हुआ है और अभी तक ना आपने मुझे गुड मॉर्निंग बोला है ना कुछ, बस डायरेक्ट भागने की प्लानिंग, ऐसा नहीं चलेगा, पहले गुड मॉर्निंग बोलिए रुद्राक्षी आराध्य पुरुषोत्तम, उसके बाद कहीं जाने की परमिशन मिलेगी। रुद्राक्षी बिना उसे देखे बोली, गुड मॉर्निंग, अब छोड़िए नहीं तो लेट हो जाएगा। आराध्य बोला, क्या बात है यार, शादी के सुबह सुबह किसी की वाइफ अपने हस्बैंड को ऐसे गुड मॉर्निंग बोलती है, आज पता चला। रुद्राक्षी बोली, अच्छा तो कैसे बोलती है, क्योंकि मेरे पास तो कोई एक्सपीरियंस है नहीं, और जैसे भी बोलती हो मैं बाद में बोल दूंगी, अभी लेट हो रहा है। आराध्य बोला, मीठी ये कौन सी बात हुई यार, रात को भी तुम्हें नींद आ रही थी और अब सुबह सुबह भी तुम्हें भागना है, मेरी तो जैसे। रुद्राक्षी आगे बढ़कर अब उसका मुंह बंद कर चुकी थी। आराध्य अब उसे वैसे ही पकड़कर वापस से लेट गया। कुछ देर बाद रुद्राक्षी जैसे ही दूर होने को हुई, आराध्य उसे अपने ऊपर खींचते हुए बोला, आज के बाद मुझे ऐसे ही गुड मॉर्निंग चाहिए जिससे मेरा मूड और मेरी सुबह दोनों एकदम से फ्रेश हो जाए। रुद्राक्षी उसका हाथ हटाते हुए, अब तो पक्का लेट हो जाएगा, छोड़ दीजिए ना, अब तो हो गई ना आपकी गुड मॉर्निंग। आराध्य बोला, नहीं अभी मन नहीं कर रहा छोड़ने का यार, कोई इतनी खूबसूरत बीवी को छोड़ने का सोच भी कैसे सकता है, नहीं मुझसे नहीं होगा ये। रुद्राक्षी उसका हाथ हटाते हुए बोली, देखिए अब ये ज़्यादा हो रहा है पंडित जी। आराध्य बोला, मीठी मैं क्या सोच रहा था। रुद्राक्षी अब उसका हाथ हटाकर उठते हुए बोली, बाहर जाइए और भाभी को भेज दीजिए, मुझे साड़ी पहनने नहीं आता।
आराध्य उसे देखते हुए बोला, मैं मैं करूँगा ना हेल्प? रुद्राक्षी बोली, जी नहीं, कोई ज़रूरत नहीं आपकी हेल्प की, दस मिनट में भाभी को भेज दीजिएगा। बोल अंदर चली गई। आराध्य अब उठते हुए बोला, चलो आराध्य बाबू, हो गई सुबह। और बाहर आया तो सभी लोग हॉल में ही बैठे थे। तो अवंतिका के पास आते हुए बोला, भाभी वो मीठी को हेल्प चाहिए आपकी। अवंतिका बोली हम्म जाती हूँ। वैसे आपका मुंह क्यों लटका हुआ है? मैंने तो सोचा था आज चेहरे पर अलग ही रौनक रहेगी। आराध्य उन्हें देखने लगा तो अवंतिका ने अपनी एक आईब्रो उठाकर उसे कुछ इशारा किया। उसकी बात का मतलब समझते हुए वो जल्दी से उठते हुए बोला, वो मुझे कॉल करना है, मैं आता हूँ, बोलकर बाहर चला गया। और अवंतिका हंसते हुए रुद्राक्षी के रूम में। रुद्राक्षी को अवंतिका ने तैयार किया और बाहर लाई। हाल में ही सभी लोग बैठे थे, बस आराध्य को छोड़कर तो उसने अपने से सभी बड़ों का आशीर्वाद लिया। बुआ जी ने तो लगे हाथ दो से तीन होने की फरमाइश भी कर दिया। अब उन्हें कौन समझाए, लड़की जितना शरीफ दिख रही है उतनी है नहीं, लेकिन इन सब मामले में कुछ ज़्यादा ही पीछे है, तो उसने भी बस मुस्कुराकर हाँ बोल दिया। नंदिनी अवंतिका को बैठने को बोल रुद्राक्षी के साथ किचन में चली गई। कुछ देर में सब लोग तैयार थे मंदिर जाने के लिए। नंदिनी की मदद से रुद्राक्षी ने भोग के लिए मीठा भी बना दिया। बुआ उठते हुए बोली, बहू को खाना बनाना नहीं आता क्या भाभी, जो आप उसके साथ लगी हुई थी? नंदिनी बोली, अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं है, बस मैं प्यार से लगी हुई थी और आप जाकर तैयार हो जाइए, नहीं तो लेट हो जाएगा। फिर रुद्राक्षी को देखते हुए बोली, बेटा जाओ देख लो तो आराध्य कहाँ है, तैयार हुआ कि नहीं अभी तक, और तुम भी तैयार हो जाओ। रुद्राक्षी ने हाँ में सिर हिलाया और अपने रूम में चली गई। रूम में अंदर आई तो पीछे से दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ से पीछे पलटती, तब तक आराध्य उसे पीछे से पकड़ते हुए बोला, कब से इंतज़ार कर रहा था यार, तुम तो एक दिन में चेंज हो गई, एकदम टिपिकल बहू वाले रोल में आ गई। रुद्राक्षी बोली, हम्म अच्छा हमें तो पता ही नहीं था, बोल उसका हाथ हटाते हुए बोली, अब बाहर चलिए, तैयार हो गए हैं तो माँ बाहर इंतज़ार कर रही हैं। आराध्य उसे अपनी तरफ घुमाते हुए बोला, मीठी यार मैं कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ और तुम, बोलकर मुंह बना लिया। रुद्राक्षी उसका चेहरा अपने दोनों हाथों में लेते हुए बोली, पति देव मंदिर जाना है तो चलिए वरना लेट हो जाएगा, उसके बाद आकर मैं आपकी सारी बात सुन लूँगी, मगर अभी चलिए नहीं तो सच में लेट हो जाएगा और बुआ चार बात सुना देंगी। आराध्य ने उसे देखा, फिर उसकी आंखों से काजल लेकर कान के पीछे लगाते हुए बोला, किसी की नज़र ना लगे मेरी क्यूट सी वाइफ को। रुद्राक्षी बोली, हम्म तो चलें। आराध्य मुंह बनाते हुए बोला, नहीं तुम मुझे ऐसे ही बेवकूफ़ बना रही हो, बाद में फिर से कोई दूसरा बहाना बना दोगी और भाग जाओगी। रुद्राक्षी उसके गले में हाथ डालकर, अच्छा तो सच में आपको लगता है मैं आपको बेवकूफ़ बना रही हूँ और आप बन जा रहे हैं तो? फिर कुछ देर तक उसे देखने के बाद अपना हाथ निकालते हुए बोली, तब तो मेरी ही किस्मत खराब है कि मैंने एक बेवकूफ़ से शादी कर लिया।
आराध्य एक झटके में उसे अपने पास खींचते हुए बोला, अभी बताऊं कि बेवकूफ़ से शादी किया है कि किससे? रुद्राक्षी दूर हटते हुए, न न नहीं, बिल्कुल नहीं, वो वो तो मैं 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 मजाक कर रही थी। आराध्य बोला, लेकिन मैं। तब तक उनका दरवाज़ा नॉक हुआ तो आराध्य ने उसे छोड़ दिया और जाकर दरवाज़ा खोला तो अवंतिका मुस्कुराते हुए बोली, देवर जी रोमांस आने के बाद कर लीजिएगा, हमें लेट हो रहा है और बाकी सब चले गए, आप दोनों अपनी गाड़ी से जल्दी आ जाना। ठीक है, अब और लेट नहीं, बोलकर चली गई। रुद्राक्षी उनके पीछे निकलने को हुई, लेकिन आराध्य ने वापस से उसे पकड़ लिया। रुद्राक्षी अपना हाथ छुड़ाते हुए, आराध्य सच में लेट हो जाएगा। आराध्य बोला, कुछ नहीं कर रहा, बस कुछ कमी लगी वही पूरा कर रहा हूँ। बोल नीचे झुका और अपने जेब से पायल निकाल उसके पैरों में बारी बारी से पहना दिया और खड़ा हुआ तो रुद्राक्षी उसके गले लगते हुए बोली, I love you. आराध्य बोला, मैडम जी चलिए, नहीं तो बाद में आप मुझे ही ब्लेम करेंगे। रुद्राक्षी उसके गाल पर किस करके चलिए और उसका हाथ पकड़कर बाहर आ गई। कुछ देर में सब लोग मंदिर पहुंचे जहां आराध्य और रुद्राक्षी के नाम से पूजा हुआ, जिसमें दोनों को ही बैठना था। पूजा और वहां का सब कुछ खत्म होने में तीन चार घंटे लग गए और सबको घर आने में दोपहर हो चुकी थी। सब घर आए, फ्रेश हुए, थोड़ा बहुत खाना खाया और अपने अपने रूम में चले गए। शाम को सब लोग बाहर ही बैठकर चाय पी रहे थे। आराध्य और रुद्राक्षी भी सबके साथ ही बैठे थे। नंदिनी और बलदेव जी आपस में कुछ बात करके बलदेव जी बोले, आराध्य तुम और मीठी आज पाठक हाउस चले जाओ बेटा, मीठी का पगफेरा भी हो जाएगा और वो सबसे मिल भी लेगी। नेकी और पूछ पूछ अंकल बोलते हुए अंकुर और बिनी दोनों अंदर आ गए और सबको प्रणाम बोलकर बैठते हुए अंकुर बोला, मैं तो कब से आने को बोल रहा था, लेकिन आप तो जानती हैं लड़कियों को तैयार होने में कितना टाइम लगता है। तीन घंटे से परेशान हूँ मैं। बिन्नी उसका हाथ हल्के से दबाते हुए बोली, ज़्यादा मुँह नहीं खोल रहे हो? अवंतिका बोली, वैसे अंकुर बाबू अब आप भी खुशखबरी सुना दो, उस घर में थोड़ी सी रौनक आ जाए। अंकुर बोला, क्या बात बोला है आपने भाभी, आपने तो मेरे मुंह की बात ही छीन ली। बिन्नी उसके पैर पर तेज से मारी तो जल्दी से उठते हुए बोला, रीति बेटा घर में मच्छर कुछ ज़्यादा हो गए हैं क्या? आराध्य धीरे से बोला, नहीं तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। फिर भी अंकुर ने सुन लिया तो नंदिनी जी के पास जाकर बोला, आंटी चाची ने बोला हम दोनों मीठी को लेते आए और वैसे भी आराध्य को तो काम होगा ना, तो जाने देते हैं, ये अपना काम कर लेगा। आराध्य ने सुना तो उसे घूरते हुए बोला, रात को मैं कौन सा काम करूँगा ज़रा बताओ तो, और सुबह मीठी को लाना भी होगा, तो इसलिए तुम अपना देख लो, हम दोनों चले जाएंगे। अंकुर बोला, अरे लेकिन। आराध्य उठते हुए बोला, माँ पापा हम दोनों चले जाएंगे और सुबह चले आएंगे। बोल अपने रूम में चला गया। अंकुर रुद्राक्षी के पास आकर बैठते हुए बोला, ये कुछ ज़्यादा अकड़ नहीं रहा है शादी करके? रुद्राक्षी बोली, तो तुम परेशान क्यों हो रहे हो? अंकुर बोला, हम्म मतलब तुम भी एक ही दिन के बाद बदल गए, not good. Ritika उसे चाय पकड़ाते हुए बोली, भाई चाय। अंकुर बोला, thank you बच्चा।
अवंतिका बोली, मीठी, तुम भी तैयार हो जाओ, तब तक हम लोग बातें कर लेते हैं। रुद्राक्षी उठकर अपने रूम में चली गई। आराध्य अंदर बालकनी में खड़ा था। रुद्राक्षी ने देखा तो उसके पास जाकर पीछे से उसे हक करते हुए बोली, आपको तैयार नहीं होना है? आराध्य कुछ देर बाद उसकी तरफ़ घूमते हुए बोला, मैं तो तैयार हूँ, लेकिन अगर आपको नहीं पसंद तो ठीक है, कुछ दूसरा ट्राई कर लेता हूँ। रुद्राक्षी बोली, नहीं, ये भी ठीक है, मैं चेंज कर लेती हूँ। आराध्य बोला हम्म तो भाभी को बुलाऊँ? रुद्राक्षी उसकी तरफ़ देखते हुए, नहीं, सुबह भाभी ने बता दिया है और फिर भी कोई दिक्कत होगी तो आप तो हैं ही ना। आराध्य उसकी कमर में हाथ डालकर खुद के करीब करते हुए, वो तो मैं सुबह भी था, तब तो आपने मेरी हेल्प नहीं लिया। रुद्राक्षी उसका हाथ हटाते हुए तो इसलिए अब ले लेती हूँ। आराध्य अलमारी से एक साड़ी निकालकर उसके सामने करते हुए बोला, जाओ चेंज कर लो, वरना तुम्हारा वो दोस्त ना किसी भी टाइम पहुँच जाएगा। रुद्राक्षी बोली अच्छा इतना डर है उसका? आराध्य बोला, डरता तो मैं किसी के बाप से भी नहीं हूँ, लेकिन वो क्या है ना, छोड़ देता हूँ उसे, क्योंकि उसको कुछ बोलकर आपको हर्ट नहीं करना चाहता। रुद्राक्षी एक नज़र उसे देखकर अब चेंज करने चली गई। कुछ देर में बाहर आई तो आराध्य ने थोड़ा इधर उधर से उसकी साड़ी को सही किया, फिर दोनों बाहर आ गए। फिर दोनों बाहर आए तो सबसे मिलकर एक गाड़ी से आराध्य रुद्राक्षी और दूसरी से अंकुर और बीनी दोनों पाठक हाउस के लिए निकल गए। आधे घंटे बाद शालिनी आरती की थाल लेकर दरवाजे पर खड़ी थी और आराध्य रुद्राक्षी उनके सामने और बाकी सब लोग उनके पीछे खड़े दोनों से मिलने का इंतज़ार कर रहे थे और शालिनी जी कब से कुछ ना कुछ किए जा रही थी। संतोष जी बोले, शालिनी, बस भी कीजिए ना, कितने देर खड़ा रखना है? अरे दूसरे देश से नहीं, कुछ दूर पर से ही हमारी बेटी आ रही है और आप तो ऐसे लगी हुई हैं जैसे। शालिनी जी अब बाहर चली गई और रुद्राक्षी आराध्य अंदर आकर हॉल में बैठ गए। शालिनी जी कुछ देर बाद अंदर आई तो किचन से खाने की प्लेट लेकर रुद्राक्षी के सामने रखते हुए बोली, सुबह से कुछ खाया भी है या फिर वहाँ भी बस अपनी ही मनमानी किया है? रुद्राक्षी कुछ बोलती उसके पहले ही खाने की बाइट उसकी तरफ़ करते हुए बोली, कुछ नहीं सुनना है मुझे, पहले खाना खाओ। संतोष जी बोले, हो गया शुरू। फिर शालिनी जी की तरफ़ देखते हुए बोले, शालिनी हम सब लोग भी हैं, आप तो बस अपने बेटी में बिज़ी हो गई। अरे बेटी के साथ साथ दामाद भी आए और इतने सारे लोग हैं और आप तो बस बेटी मिली नहीं कि सब कुछ भूल गए। शालिनी जी बोली, भी नहीं बेटा, सबको खाना दे दो, जिसको जिसको भूख लगा है। उनकी बात सुनकर संतोष जी ने मुंह बना लिया। कुछ देर में रुद्राक्षी उन्हें रोकते हुए बोली, अम्मा बस अब मुझे नहीं खाना कुछ भी, कितना खिलाओगे आप? शालिनी जी बोली, मीठी बस लास्ट बाइट। रुद्राक्षी बोली, नहीं अब नहीं खाना, कब से आप यही बोल बोल कर खिला रहे हो, जैसे चार दिन का एक साथ ही खिलाना है। शालिनी जी बोली, मीठी। संतोष जी बोले, शालिनी जाने दीजिए ना, कुछ देर बाद खिला दीजिएगा। शालिनी जी बोली, हम्म ठीक है, चलिए आप सब लोग भी खा लीजिए। संतोष जी बोले, चलो आपको हमारी याद तो आई।
शालिनी जी बोली, आप भी ना, जैसे कि मैं आपको याद ही नहीं करती, तो एक काम कीजिए, आज आप ही सबको और ख़ुद को खाना सर्व कर दीजिए। संतोष जी शालिनी के पास आते हुए, आप भी शालिनी, इसमें नाराज़ होने वाली क्या बात है, और मैं तो बस। शालिनी जी बोली, क्या बस, कब से आप कुछ ना कुछ बोले जा रहे हैं, ये नहीं कि मेरी कुछ हेल्प करवा दें। बाकी आराध्य, अंकुर, विनी, रुद्राक्षी दोनों लोगों को देखे जा रहे थे और उनकी लड़ाई कब से ख़त्म ही नहीं हो रही थी। कुछ देर बाद रुद्राक्षी उठते हुए बोली, अम्मा मुझे नींद आ रही है, आप लोग कंटिन्यू कीजिए। बिनी बोली, मीठी यार कुछ देर तो बैठो, ऐसे कैसे नींद आ रही है? अंकुर बोला, जाने दो, सुबह से दौड़ रही है, थक गई होगी, मीठी जाओ आराम कर लो। संतोष जी बोले, हाँ बेटा जाओ चेंज करके आराम कर लो, कब से ऐसे ही बैठी हो, वैसे भी ये सब पहनने की आदत तो है नहीं, तो जाओ चेंज करके आराम करो, सुबह बात करेंगे। रुद्राक्षी शालिनी जी से, अम्मा आप सबको खाना दे दो और मुझे सुबह खिला दीजिएगा, यहीं पर हूँ, बोलकर अपने रूम में चली गई। सब लोग अपने में बातें करते हुए खाना खा रहे थे। शालिनी आराध्य से बाकी सबके बारे में पूछते हुए वहीं बैठ गई। कुछ देर बाद सब अपने अपने रूम में चले गए। हॉल में बस आराध्य और अंकुर ही बैठे किसी बात पर डिस्कस कर रहे थे। बिनी अंकुर का वेट करते करते थक गई तो उसे देखने बाहर आई। देखा तो वो आराध्य के साथ किसी बिजनेस डील के बारे में डिस्कस कर रहा था। बिनी अंकुर के सामने आते हुए बोली, अंकुर कितनी देर और चलने वाली है तुम्हारी डिस्कशन? यार अपने बारे में ना सही, सामने वाले के बारे में तो सोचा करो, वो भी सुबह से तुम्हारे दोस्त के साथ ही दौड़ रहा है, उसको भी आराम की ज़रूरत हो सकती है। अंकुर उठते हुए, हम्म तो मैंने कब मना किया, गुड नाइट। आराध्य बोलकर जाने को हुआ, फिर उसे देखते हुए बोला, गेस्ट रूम में सो जाओ, मैंने वो तुम्हारे लिए तैयार करवा दिया है। आराध्य पैंट के जेब में हाथ डालते हुए बोला, हम्म thank you मेरे बारे में इतना सोचने के लिए, लेकिन शायद तुम भूल रहे हो, अब मेरी शादी हो चुकी है, तो अब मुझे ऑफिशियल राइट मिल चुका है तुम्हारे दोस्त के रूम में जाने के लिए। अंकुर बोला, लेकिन उसकी नींद खराब होगी ना? तो बिन्नी अब उसका हाथ पकड़कर खींचते हुए बोली, बहुत हो गया बकवास, सब चलो, नहीं तो उसका तो कुछ नहीं, लेकिन तुम ज़रूर बाहर सोने वाले हो। आराध्य हंसते हुए बोला, गुड नाइट, और रुद्राक्षी के रूम की तरफ चला गया। उसके जाने के बाद बिनी अंकुर का हाथ छोड़ उसे घूरते हुए बोली, ये क्या था? अंकुर आगे बढ़कर उसे गोद में उठाते हुए बोला, कुछ नहीं, और तुम बीच में नहीं आती तब देखती उसका मैं क्या करता। बिनी बोली, तुम दोनों का कुछ नहीं हो सकता, बोल उसके गले में हाथ डाल दिया। आराध्य अंदर रूम में आया तो रुद्राक्षी चेंज करके पहले ही सो चुकी थी। आराध्य अब खुद से बोला, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता आराध्य, शादी के बाद भी शादी से पहले वाली फीलिंग ही आ रही है। फिर बैग खोलकर कपड़े निकाल कर कुछ देर में चेंज करके आया तो रुद्राक्षी गायब थी। आराध्य इधर उधर देखा लेकिन वो कहीं नहीं दिखी, तो बालकनी में गया, वहाँ भी वो नहीं थी। अब दरवाज़ा खोलने को हुआ, तब तक दरवाज़ा पहले ही खुल गया।
आराध्य बोला, मीठी कहाँ गई थी यार, मैं कितना परेशान हो गया था, ऐसे अचानक कहाँ? रुद्राक्षी चाय का कप उसके सामने करते हुए, नींद खुल गई तो सोचा चाय पी लिया जाए, खाना तो साथ खाए नहीं तो चाय ही पी लेते हैं। आराध्य उसके हाथ से कप लेकर अंदर आया और बेड पर बैठ गया तो रुद्राक्षी भी उसके बगल में बैठते हुए बोली, आप खुश नहीं हैं? आराध्य उसके ऐसे बोलने से उसकी तरफ देखते हुए बोला, ऐसा क्यों बोल रही हो और मैं दुखी किधर से दिख रहा हूँ? रुद्राक्षी उसके कंधे पर सर रखते हुए, सच में आप खुश हैं ना? आराध्य ने दो सिप लेकर कप उसकी तरफ बढ़ा दिया तो रुद्राक्षी ने एक सिप लेकर अब उसे टेबल पर रख दिया। आराध्य उसका हाथ पकड़ते हुए बोला, कल शाम को हम केरल जा रहे हैं अपने हनीमून के लिए। रुद्राक्षी ने आंखें खोलकर उसकी तरफ देखा, फिर से आंखें बंद करके बोली, हम्म ठीक है। आराध्य बोला, अब नींद नहीं आ रही है? रुद्राक्षी बोली, आ रही है लेकिन। आराध्य बोला, क्या लेकिन? रुद्राक्षी बोली, मेरा सोना आपको अच्छा नहीं लगेगा इसलिए। आराध्य उसका हाथ पकड़कर लेटाते हुए बोला, यही समझती हो मुझे, चलो सो जाओ, मुझे भी बहुत तेज़ नींद आ रही है, आज सो जाते हैं, फिर तो हनीमून पर वैसे भी बस जागना ही जागना है। रुद्राक्षी अब बिना कुछ बोले उसके हाथ पर सर रख कर सो गई और कुछ देर में वापस से उसे नींद आ गई। आराध्य उसका सर चूम कर उसे देखते हुए बोला, शेरनी भी कभी कभी पागलों जैसा बिहेव करती है, आज पता चला, बोल आंखें बंद कर लिया। सुबह आराध्य की आंख खुली तो रुद्राक्षी अभी भी उसे पकड़े आराम से सो रही थी। आराध्य उसके बालों को साइड करते हुए उसके सर पर हाथ फेर कर बोला, गुड मॉर्निंग जान, अभी और कितना सोना है और आपको नहीं लग रहा है कि शादी के बाद आप सारे काम छोड़कर बस सो रही हैं? रुद्राक्षी आंखें खोलकर उसे देखते हुए बोली, गुड मॉर्निंग, और वापस से सर उसके सीने पर रखते हुए आंखें बंद कर लिया। आराध्य बोला, अच्छा तो सुबह सुबह आपकी शरारत, वो भी मुझसे, सोच लीजिए कहीं भारी ना पड़ जाए। रुद्राक्षी बोली, सोने दीजिए ना, और जो भी भारी हल्का है मुझे सब मंजूर है। आराध्य उसे अपने ऊपर खींचते हुए बोला, अच्छा तो फिर ठीक है, मुझे भी कोई दिक्कत नहीं है।
मेहंदी है रचने वाली, हाथों में गहरी लाली, कह सखियाँ अब कलियाँ हाथों में खिलने वाली है।
रुद्राक्षी आंखें खोलकर उसे देखते हुए बोली, सुबह सुबह आपको मुझे परेशान करने के अलावा कोई काम नहीं होता है क्या?
तेरे मन को जीवन को नई खुशियाँ मिलने वाली है।
आराध्य बोला, अरे यार सच में मैं बहुत इंपॉर्टेंट काम कर रहा हूँ, प्लीज़ मुझे कोई डिस्टर्बेंस नहीं चाहिए, और आप तो बिल्कुल मत बोलिए। रुद्राक्षी उससे दूर होते हुए बोली, ठीक है, कुछ नहीं बोल रही, जाइए। आराध्य उसका हाथ पकड़कर, क्या ठीक है, और ये क्या रूखा सूखा मॉर्निंग विश किया, और अब भागने की प्लानिंग, अभी कल समझाया था ना, बोलते हुए उसके ऊपर झुकने लगा। रुद्राक्षी जल्दी से हाथ आगे करके, ब्रश तो किया नहीं है, पहले ब्रश कीजिए। आराध्य अब उसे घूरते हुए बोला, सच में यार कहाँ से आते हैं तुम्हारे दिमाग में ये लॉजिक? रुद्राक्षी बोली, जहाँ से आपके दिमाग में नहीं आते, बोल उसके गाल पर किस किया और कपड़े लेकर बाथरूम में चली गई और आराध्य अपना फ़ोन लेकर बालकनी में।
बिनी तैयार होकर अंकुर को उठाते हुए बोली, अंकुर उठो वरना मैं जा रही हूँ, फिर आराम से सोते रहो, बोलकर जाने लगी। तब तक अंकुर उसका हाथ पकड़कर बेड पर खींच लिया और वो सीधे आकर उसके बगल में गिरी। अंकुर अब उसे देखते हुए बोला, ऐसे कैसे जा सकती हो यार? बिनी उसे धक्का देते हुए बोली, एक घंटे से उठा रही हूँ और तुम अभी तक सो रहे हो। शर्म नाम की चीज़ तो है नहीं और जब देखो तब बस अपनी मनमानी करनी है और अब ये सब फालतू बातों और हरकतों से मुझे परेशान कर रहे हो। हटो और मुझे जाने दो। अंकुर उसके चेहरे पर उंगली घुमाते हुए बोला, तो कल जो भाभी बोल रही थी उस पर विचार कब कर रही हो? बिनी उसे धक्का देते हुए, कभी नहीं, पहले खुद सुधर जाओ फिर कुछ भी बोलना, बड़े आए विचार करवाने वाले। बोल उठकर बाहर जाने को हुई, लेकिन उतनी ही तेज़ी से अंकुर उसे पीछे से पकड़ते हुए बोला, सुनो ना यार। बिनी बोली, अंकुर मैं नहीं सुनने वाली तुम्हारी कोई भी बात, इसलिए। अंकुर उसके पेट पर अपनी पकड़ कसते हुए बोला, मैं ध्यान रखूँगा तुम्हारा, I promise, तुम्हारा और उसका भी मैं पूरा ध्यान रखूँगा। एक बार मौका तो दो यार, सच में कभी कोई तकलीफ़ नहीं दूंगा। बोल उसके कान के पास अपने होठों को लेकर जाते हुए बोला, प्लीज़ मुझे भी मेरा बेबी चाहिए, मान जाओ ना। बिनी ने आंखें बंद कर लिया। उसका एहसास ही कुछ ऐसा था जिस पर उसका खुद कंट्रोल भी ख़त्म हो गया और उसकी पकड़ उसके हाथ पर कस गई। अंकुर उसे वैसे ही पकड़े खड़ा रहा तो बिनी उसकी तरफ घूमते हुए बोली, रात को जागना तुम्हें पड़ेगा, जब भी रोएगा या रोएगी चुप तुम कराओगे, और भी बहुत सारी बातें हैं जो मुझे याद आएगी तो जोड़ दूंगी, ये सब मंजूर है तो बताओ। अंकुर अब जल्दी से उसके होठों को हल्का सा छू कर उसे गोल गोल घुमाते हुए बोला, thank you thank you thank you so much, मुझे सब मंजूर है। और उसके सर को चूमते हुए बोला, I love you. बिनी उसका हाथ हटाते हुए बोली, ठीक है अब नीचे आ जाओ। अंकुर बोला, हम्म तुम चलो, मैं बस दो मिनट में आ रहा हूँ। कुछ देर बाद सब डाइनिंग टेबल पर बैठकर नाश्ता कर रहे थे। आराध्य बोला, माँ पापा वो हमारी शाम को फ़्लाइट है। शालिनी जी बोली, हम्म आराम से जाना और इन्जॉय करना, यहाँ की चिंता बिल्कुल भी मत करना। आराध्य बोला, आपको पता है हम कहाँ जा रहे हैं? शालिनी जी बोली, बिल्कुल, भाभी ने बताया है फ़ोन करके और मैं बहुत खुश हूँ कि मीठी मानी तो सही। आराध्य बोला, thank you माँ। शालिनी जी बोली, पैकिंग तो कर लिया है या अभी भी बाकी है? वैसे मुझे मीठी पर यकीन तो नहीं है, फिर भी पूछ ले रही हूँ तुम दोनों से। आराध्य मुँह लटका कर बोला, हम्म आपको तो पता है, फिर भी पूछ रही हैं, जैसे जानती नहीं अपनी बेटी को। अंकुर बोला, हाँ तो इसमें कौन सी बड़ी बात है यार, पैकिंग करने में कितना टाइम लगता है? बिनी बोली, आज तक किया है कभी या सिर्फ बोलना ही आता है? शालिनी जी अंकुर को देखते हुए, एक काम करो, कुछ दिन जाओ तुम दोनों भी कहीं घूम आओ, और बिनी बेटा इस बार की पैकिंग तुम अंकुर को करने दो। अंकुर बोला, अरे नहीं चाची, अभी ऑफिस में बहुत काम है, ऐसे कैसे, अभी मैं नहीं जा सकता। रुद्राक्षी उसे देखते हुए, ज़्यादा नहीं तो दो चार दिन के लिए ही चले जाओ, बिनी का मूड चेंज हो जाएगा। फिर उसकी तरफ झुकते हुए कुछ बोलकर दूर हट गई। अंकुर ने बिनी को देखा तो वो उसे ही देख रही थी। अंकुर बोला, लेकिन ये बैग पैक करेगी तभी मैं जाऊंगा।
बिनी बोली, कोई ज़रूरत नहीं है, करना तो तुम्हें ही पड़ेगा, वरना मत जाओ, मुझे भी कोई इंटरेस्ट नहीं है। बोलकर किचन में चली गई और अंकुर उसे मनाते हुए उसके पीछे चला गया। शालिनी जी और संतोष जी रुद्राक्षी को समझा रहे थे। कुछ देर बाद वो दोनों सबसे मिलकर आराध्य रुद्राक्षी को लेकर अपने घर आ गया। शाम को चारों की फ़्लाइट थी। अंकुर बिनी गोवा जा रहे थे और आराध्य रुद्राक्षी केरल। दोनों की फ़्लाइट दिल्ली के लिए थी, उसके बाद अलग अलग थी। कुछ देर में सबसे मिलकर दोनों निकल गए और बाकी सब लोग अपने अपने घर आ गए। रुद्राक्षी ने जाने से पहले अभय से बात किया तो वो भी अपने बातों के लिए गिल्ट में था और सबसे माफ़ी मांगा और राधिका को लेकर डॉक्टर के पास चला गया। अब लगभग सबकी लाइफ सेट हो चुकी थी, सब अपने अपने लाइफ में मस्त थे। रात तक अंकुर और बिनी गोवा पहुँच गए और आराध्य रुद्राक्षी केरल अपनी लाइफ की नई शुरुआत करने के लिए। केरल सुबह दस बजे तक दोनों आराम से सो रहे थे। फ़ोन की घंटी से आराध्य की आँख खुली तो उसने जल्दी से फ़ोन उठाया और बालकनी में जाकर बात करने लगा। कुछ देर बाद वो अंदर आया तो भी रुद्राक्षी वैसे ही सो रही थी तो वो उसे वैसे ही छोड़कर फ्रेश होने वॉशरूम में चला गया। बाहर आया तो भी कोई हलचल नहीं थी। टाइम देखा तो साढ़े दस बजने वाले हैं। तो नाश्ता ऑर्डर किया और उसके पास आते हुए बोला, गुड मॉर्निंग पंडिताइन, अब तो उठ जाइए, कितना सोना है यार अभी। लेकिन रुद्राक्षी ने अभी कुछ नहीं बोला। आराध्य अब उसके ऊपर झुकते हुए उसके कान के पास आकर बोला, आपको उठना है या फिर मैं अपने तरीके से आपको उठाऊं? रुद्राक्षी अब आँखें खोलते हुए बोली, I love you. आराध्य बोला हम्म सुबह सुबह इतना रोमांटिक इस रूम में कुछ हुआ है क्या जिसका असर हुआ है? रुद्राक्षी उसके गले में हाथ डालकर उसे अपने ऊपर खींचते हुए बोली हम्म है ना, और आपको अभी पता चला है? मुझे तो पिछले छः घंटे से पता है, इस रूम में मेरे साथ एक हॉट सा बंदा है जो अपनी ही वाइफ के सामने अभी तक शरीफ बना हुआ है और उसकी शरीफी को देखते हुए मुझे ही अपनी शराफत छोड़कर बाहर आना पड़ता है। आराध्य उसे देखते हुए अच्छा तो मैं आपको शरीफ दिख रहा हूँ? रुद्राक्षी ने मुँह लटका कर हाँ में सर हिला दिया। आराध्य बोला अच्छा तो वो मैं अभी आपको बताता हूँ। बोल जैसे ही उसकी तरफ़ झुका, रुद्राक्षी उसे छोड़ते हुए बोली, मजाक, मैं तो मजाक कर रही थी, आप सीरियस क्यों हो जाते हो यार, और अभी तक तैयार क्यों नहीं हुए, हमें घूमने भी तो जाना है। आराध्य उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लेते हुए बोला, लेकिन अब मैं बिल्कुल मजाक नहीं कर रहा और मौसम भी आज मेरे साथ है। बोल उसके होठों को लॉक कर दिया। कुछ देर बाद उनकी बेल बजी। एक बार दोनों ने इग्नोर किया, तब तक दोबारा बजी तो आराध्य दूर हटते हुए बोला, सबको मेरे ही रोमांस की धज्जियाँ उड़ानी है, यहाँ भी सुकून नहीं है मुझे। बोलते हुए दरवाज़ा खोला तो उन दोनों का नाश्ता था जिसे लेकर वो अंदर आ गया। तो देखा बेड पर से रुद्राक्षी गायब थी तो नाश्ता टेबल पर रखकर कपड़े निकालने लगा। रुद्राक्षी के लिए भी उसने ही पैकिंग किया था तो उसके लिए शॉर्ट्स के साथ क्रॉप टॉप निकाल दिया। आज मौसम ख़राब था, बारिश हो रही थी तो दोनों अभी होटल में ही रुकने वाले थे।
कुछ देर बाद रुद्राक्षी हाथ बाहर करते हुए बोली, आराध्य मेरे कपड़े दीजिए। आराध्य उसके कपड़े देते हुए बोला, मैं भी आ जाऊँ, अंदर साथ में नहा लेते हैं, पानी और टाइम दोनों बच जाएगा। रुद्राक्षी अपने कपड़े लेकर, जी नहीं, मेरे पास टाइम भी है और पानी भी, तो जितना मर्जी यूज कीजिए, बोल दरवाज़ा बंद कर लिया। आराध्य बोला, बाहर आओ, आज बताता हूँ, अब तो भागने के लिए कोई बहाना भी नहीं है। थोड़ी देर बाद रुद्राक्षी बाहर आई, बालों से पानी अभी भी गिर रहा था, कुछ बूंदे उसके चेहरे पर भी ठहरे हुए थे, जिसे देखकर आराध्य उसकी तरफ बढ़ गया और उसे पीछे से पकड़ते हुए बोला, क्या चाहती हैं पंडिताइन, आज सच में मेरी तपस्या आप भंग करके ही मानेंगी? बोल उसके कंधे को अपने होठों से छू लिया। रुद्राक्षी जल्दी से पलट कर उसके सीने से लग गई। दोनों के धड़कनों का शोर इस समय एक जैसा था। बाहर सुबह सुबह की बारिश और अंदर दोनों के धड़कनों का शोर था। कुछ देर तक वो वैसे ही लगकर खुद को शांत करती रही, फिर दूर होते हुए बोली, आप आप फ्रेश हो जाइए, मुझे भूख लगी है। आराध्य उसके चेहरे को अपने दोनों हाथों में लेकर अपना सर उसके सर से लगाते हुए बोला, आई लव यू. रुद्राक्षी बोली, I love you too. Aaradhya बोला, बस दो मिनट में आया, तब तक आप तैयार हो जाइए। बोल टावल लेकर बाथरूम में चला गया। रुद्राक्षी ने अब जल्दी से हेयर ड्रायर लेकर बाल सुखाया, सिंदूर लगाया और सर पर हल्का सा कुमकुम लगाकर खुद को देखते हुए बोली, हम्म परफेक्ट। और बालकनी में आकर देखने लगी। दूर दूर तक धुंध और पेड़ पौधे, यही तो खूबसूरती थी केरल की। नेचर से भरा हुआ माहौल था। दूर दूर तक फैली हरियाली और मौसम भी ठंडा था तो थोड़ी सी ठंड भी लग रही थी। फिर भी उसने टेबल वहीं लगाकर नाश्ता वहीं टेबल पर रख दिया और सामने देखते हुए आराध्य का वेट करने लगी। कुछ देर में आराध्य सिर्फ टावल में ही बाहर आ गया। पूरे रूम में रुद्राक्षी नहीं दिखी। फिर आगे बढ़ा तो वो चेहरा सामने करके पेड़ पौधों और पहाड़ों को देखने में बिजी लग रही थी। आराध्य ने अब ट्राउज़र और टी शर्ट डाला और बाल सुखाकर उसके पास आते हुए बोला, मीठी क्या देख रही हो, अब भूख नहीं लगी है क्या? रुद्राक्षी बोली, हम्म बैठिए, आपका ही वेट कर रही थी। बोलते हुए उसके पास आकर बैठ गए। कुछ देर में दोनों ने खाना खाया और वहीं बैठकर बारिश देखने लगे। रुद्राक्षी बोली, हम्म घूमने कैसे जाएंगे, यहाँ तो इतनी बारिश हो रही है। आराध्य बोला, हम्म तो इसमें भी अपना ही मज़ा है और घूमने आज नहीं कल चलेंगे, सब कुछ मैंने सेट कर दिया है, तुम्हें अच्छा लगेगा, कल देखना चलकर। रुद्राक्षी बोली, हम्म। आराध्य एक मिनट तुम बैठो, मैं आ रहा हूँ, बोलकर बाहर चला गया। रुद्राक्षी बैठकर अपने हाथ से बारिश के बूंदों को लेकर खेल रही थी। कुछ देर बाद आराध्य वापस आया और बैठते हुए एक कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। रुद्राक्षी उसे देखते हुए, आपको कैसे पता मुझे चाय चाहिए? आराध्य बोला, मुझे तो और भी बहुत कुछ पता है, लेकिन फ़िलहाल आप चाय पीजिए। बोल उसे अपनी गोद में बैठा लिया। दोनों आराम से चाय पीते हुए बारिश ही देख रहे थे। कितनी शांति थी आसपास, लेकिन दोनों के दिलों में बिल्कुल भी शांति नहीं थी।
रुद्राक्षी के चेहरे और गर्दन पर आराध्य की साँसें उसकी बेचैनी बढ़ा रही थी। फिर भी वो खुद को रोके हुए उसके हाँ में हाँ मिला रही थी। आराध्य ने अपने हाथ को ले जाकर बातों ही बातों में उसके पेट पर रख दिया और वैसे ही बातों में लगा रहा। यहाँ के बारे में एक एक चीज़ बताने में वो बिज़ी था। रुद्राक्षी की साँसें अटक चुकी थी क्योंकि उसने क्रॉप टॉप पहना था और कमर पेट का हिस्सा खाली था, जिस पर आराध्य ने हाथ रखा हुआ था। जब धीरे धीरे बारिश बढ़ने लगी तो आराध्य को लगा रुद्राक्षी को ठंड लग रही होगी। फिर उसने फील किया उसका हाथ कितना गर्म है। चेहरा उसकी तरफ किया तो रुद्राक्षी का पूरा फेस रेड हो चुका था, जैसे वो कब से खुद को उसकी छुअन से संभाल रही है। आराध्य अब अपना हाथ हटाते हुए बोला, सॉरी वो। रुद्राक्षी ने आंखें बंद कर लिया और उसके हाथ जाकर आराध्य के हाथ पर कस गए। आराध्य बोला, मीठी अंदर चलो, ठंड लग जाएगी, वैसे भी ये बारिश इतनी जल्दी तो नहीं रुकने वाली है। रुद्राक्षी बिना कुछ बोले वैसे ही बैठी रही। आराध्य बोला, ठीक है मैं। इसके आगे बेचारा आराध्य बोलने के हालत में नहीं था। दोनों इस समय दुनिया जहाँ को भुलाकर एक दूसरे में खोकर एक दूसरे को किस कर रहे थे। दोनों में से किसी को आज भागने की कोई जल्दी नहीं थी। काफ़ी देर बाद दोनों दूर हुए। रुद्राक्षी उसके सीने से सर लगाकर अपनी बढ़ती सांसों को कंट्रोल कर रही थी। आराध्य उसे वैसे ही उठाकर अंदर लाया और बालकनी का दरवाज़ा बंद कर दिया। मौसम में ठंड पहले ही बढ़ चुकी थी और बारिश और पहाड़ी इलाके की वजह से रूम में दरवाज़ा बंद होते ही अंधेरा हो चुका था। रूम में हल्की सी लाइट जल रही थी जिसे आराध्य ने ऑफ कर दिया। दोनों बेड पर थे लेकिन पहल करने में अभी भी एक हिचकिचाहट, एक संकोच था। प्यार और जज्बात दोनों तरफ थे लेकिन दोनों खामोश, बस सांसों का शोर था जो उनकी उपस्थिति दर्ज करवा रहा था। कुछ देर खामोश रहने के बाद आराध्य ने आगे बढ़कर रुद्राक्षी का हाथ अपने हाथ में लेकर उसे होठों से लगाते हुए बोला, जान क्या मुझे इजाज़त है अपनी मोहब्बत को मुकम्मल करने का? रुद्राक्षी ने उसकी तरफ देखा तो वो पूरे शिद्दत से उसे ही देख रहा था तो वो आगे बढ़कर उसके गले लगते हुए बोली, अभी भी आपको इजाज़त चाहिए? आराध्य ने उसके गर्दन पर अपने होठ रख दिया तो रुद्राक्षी की पकड़ उस पर कस गई। ये फीलिंग वो दोनों आज शब्दों में बयां नहीं कर सकते थे, बस इतना कि आज दोनों ने एक दूसरे को पा लिया था। बाहर होती बारिश अंदर दोनों को भिगा रही थी। आज दोनों को इंतज़ार खत्म हुआ था। आज दोनों दो से एक हो गए थे। शाम से कब रात हुई दोनों को पता ही नहीं चला। रात को एक बजे रुद्राक्षी को भूख लगा तो उसे पकड़कर आराम से सोते आराध्य को देखा, फिर खुद को देखते हुए भूख तो भूख क्या करे कुछ समझ नहीं आ रहा था। उठने को हुई कि उसकी हलचल से आराध्य की नींद खुल गई और वो जल्दी से उठते हुए बोला, मीठी क्या हुआ, कहीं दर्द हो रहा है? रुद्राक्षी ने अपना सर पीट लिया कि ये कौन सा सवाल है यार। फिर उसे देखी जो उसे हैरान परेशान सा देख रहा था, फिर खुद को रिलैक्स करते हुए बोली, भूख भूख लगी है मुझे। आराध्य ने टाइम देखा तो एक बज रहे थे। फिर उठते हुए बोला, खाना तो नहीं मिलेगा लेकिन मैंने कुछ फ्रूट्स, वेजिटेबल और मैगी रखा है, बोलो क्या खाना है हमारी जान को?
रुद्राक्षी बोली, हम्म मैगी। आराध्य बोला, ठीक है, मैं बस पाँच मिनट में बना देता हूँ, यहाँ इमरजेंसी के लिए कुछ चीज़ें हैं। बोल टी शर्ट उठाकर पहनने को हुआ तो रुद्राक्षी आगे बढ़कर उसका टी शर्ट लेते हुए बोली, मुझे अपने हस्बैंड को ऐसे ही देखना है। आराध्य उसके ऊपर झुकते हुए बोला, अच्छा फिर सोच लीजिए, खाना खाने के बाद मैं और कंट्रोल नहीं कर सकता खुद को। रुद्राक्षी दूसरी तरफ देखने लगी। आराध्य बोला, हम्म लड़कियों का ये सही है, हमारे सिक्स पैक देखने होते हैं और जब गलती से भी हम कुछ देख लें या कुछ बोल दें तब तो हंगामा ही हो जाना है। बोलते हुए मैगी बनाने चला गया। कुछ देर में मैगी लाकर उसके सामने करते हुए बोला, लीजिए आपकी मैगी तैयार है। रुद्राक्षी मुंह खोलते हुए तो खिला दीजिए। आराध्य ने फूंक मारकर मैगी उसकी तरफ बढ़ा दिया। कुछ देर में दोनों ने मैगी खाया। आराध्य प्लेट रख कर वापस आया तो रुद्राक्षी जल्दी से ब्लैंकेट में घुस चुकी थी। आराध्य उसके पास आते हुए बोला, मीठी ये क्या है, तुमने बोला था अब तुम पीछे नहीं भाग सकती हो। रुद्राक्षी बोली, हाँ तो पीछे कौन भाग रहा है, मैं तो आगे भाग रही हूँ। आराध्य बोला, अच्छा ठीक है, रुको बताता हूँ तुम्हें। बोलते हुए वो भी जल्दी से उसके ब्लैंकेट में घुस गया। नेक्स्ट डे आज सुबह उठने की किसी को कोई जल्दी नहीं थी क्योंकि रात को दोनों ने अच्छा खासा एक दूसरे को परेशान किया था, इसलिए आराध्य और रुद्राक्षी दोनों आराम से सो रहे थे। ग्यारह बजे जब हल्का उजाला शीशे से उनके चेहरे पर पड़ा तो आराध्य ने आंखें खोलते हुए सामने देखा तो घड़ी में ग्यारह बज रहे थे। फिर अपने बगल में देखा तो रुद्राक्षी आराम से उसे पकड़कर अभी भी सो रही थी। फ़ोन में मैसेज का रिंग टोन बजा, देखा तो अंकुर का था। आराध्य एक नज़र रुद्राक्षी को देखा, फिर उसे मैसेज करते हुए बोला, साले तुझे अपनी वाइफ के साथ होकर भी मेरी वाइफ की इतनी चिंता क्यों है बे, और सुधर जा, वरना अगर मैंने बिनी को बताया ना तो फिर तेरा जो होगा वो मुझे भी नहीं मालूम। अंकुर बोला, उसे सब पता है, और तुम लोग अभी तक सो रहे हो क्या, जो मेरे तीन घंटे पहले मैसेज का अभी जाकर रिप्लाई कर रहे हो। आराध्य बोला, आज कर दिया है, लेकिन अब मैं जब तक यहाँ हूँ वापस कोई मैसेज या कॉल करके हम दोनों को डिस्टर्ब किया ना तो डायरेक्ट ब्लॉक मार दूंगा। एक तो तुम्हारे दोस्त के खामोश मोहब्बत को जानने में इतना वक्त लगा और उसके इतने दिन के बाद तुम सबसे इतना दूर आया हूँ कि उसके साथ कुछ पल सुकून के बिता सकूँ, तो उसमें भी तुम्हें जलन हो रही है। बिन्नी के साथ खुश नहीं हो तो हमें क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो यार। अंकुर बोला, अच्छा बेटा जी, अगर नंबर ब्लॉक मारा ना तो कल ही तुम दोनों के पास आ जाऊंगा और सुबह छः बजे दरवाज़ा भी नॉक करूंगा, समझे, इसलिए मुझसे ज़्यादा होशियारी नहीं। आराध्य बोला, साले कमीने आकर दिखा तब तुझे बताता हूँ। बोल फ़ोन ऑफ करके रख दिया। फिर कुछ देर तक रुद्राक्षी को देखते हुए उसके चेहरे से बालों को साइड किया और झुककर उसके सर पर किस करते हुए बोला, गुड मॉर्निंग जान, उठना नहीं है क्या? अरे आज घूमने जाना है और मौसम भी अब ठीक हो चुका है, तो चलते हैं ना, या फिर आज भी यहीं रुकना है?
रुद्राक्षी आंखें खोलते हुए बोली, गुड मॉर्निंग, और अपने दोनों हाथ उसके सामने फैला दिए। आराध्य उसे हक करके बोला, गुड मॉर्निंग, और अब जल्दी से फ्रेश हो जाओ और मैंने नाश्ता ऑर्डर कर दिया है, फिर घूमने चलते हैं। रुद्राक्षी बोली हम्म। आराध्य बोला, मैं हेल्प करूँ? रुद्राक्षी उसे देखते हुए, कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा है? आराध्य मुँह लटका कर, हम हनीमून पर आए हैं यार। रुद्राक्षी बोली हाँ तो मैं कब बोल रही हूँ कि भजन करने आए हैं? आराध्य बोला, ठीक है, जाओ, कोई हेल्प नहीं करूँगा। रुद्राक्षी उसके गले में हाथ डालते हुए, आप अंदर तक ले जाकर छोड़ सकते हैं, बाकी मैं नहा लूँगी। आराध्य बोला, नहीं, कहीं उसके बाद? रुद्राक्षी अपना हाथ निकालती, उसके पहले आराध्य उसे उठाकर बाथरूम की तरफ बढ़ गया। कुछ देर में दोनों फ्रेश होकर नाश्ता किए और फिर घूमने के लिए निकल गए। आज दोनों का होटल आने का कोई प्लान नहीं था, दोनों का आज बाहर का ही प्लान था, तो दिन भर आराम से यहाँ से वहाँ घूमते रहे। इधर अंकुर बिनी के साथ गोवा के बीच पर घूम रहा था। दोनों के लिए ये पल काफ़ी खूबसूरत था। दोनों अब काफ़ी हद तक एक दूसरे को समझ रहे थे और बीच बीच में एक दो बार झगड़ भी ले रहे थे। फिर जल्द ही अंकुर उसे मना लेता। रात को आराध्य रुद्राक्षी दोनों ने मिलकर वेज बारबेक्यू किया और ढेर सारी मस्ती और एक दूसरे के साथ खूब सारा अच्छा वक्त बिताया। तीन दिन बाद अंकुर बिनी घर आ गए। अंकुर ऑफिस में बिजी हो गया और बिनी घर में सबके साथ। शालिनी रुद्राक्षी के जाने के बाद काफ़ी हद तक अंकुर और बिनी को देखकर संभल चुकी थी। राधिका और अभय को भी डॉक्टर ने दवा के साथ साथ हरी झंडी दे दिया था। दस दिन केरल में आराध्य और रुद्राक्षी का कैसे बीता पता ही नहीं चला, लेकिन आज यहाँ पर उनकी आखिरी रात थी, जिसे दोनों अच्छे से सेलिब्रेट करना चाहते थे। रात को आठ बजे आराध्य रुद्राक्षी के आंख पर पट्टी बांधकर अंदर लाया और बीच में खड़ा करते हुए पट्टी खोल दिया। रुद्राक्षी ने आंखें खोल कर देखा तो पूरा रूम फूलों और कैंडल से सजाया गया था। हल्का हल्का म्यूजिक और बीच में केक रखा हुआ था। आराध्य उसे देखकर बोला, हम्म, नहीं पसंद आया ना? मुझे लगा था, लेकिन। रुद्राक्षी उसे देखते हुए, क्या लगा था? और अगर आप ये सब नहीं भी करते ना तो भी आप मेरे साथ हैं तो दिन के चौबीस घंटे मेरे लिए खास हैं। ये फूल कुछ देर में ख़राब हो जाएंगे और कैंडल बुझ जाएगी, परफ्यूम ख़त्म हो जाएगा। लेकिन फिर उसके सीने पर हाथ रखकर प्यार से बोली, ये जो दिल में मोहब्बत है ना, बस मुझे वही चाहिए, बाकी का सब कुछ मैं संभाल लूँगी, समझे पंडित जी? I love you everything, every moment is best अगर आप साथ हैं तो, वरना तो आप जानते हो जितनी मोहब्बत करती हूँ, अगर कुछ गड़बड़ किया ना तो फिर। आराध्य उसके कमर में हाथ डालकर अपने करीब करते हुए उसे देखकर बोला, अभी भी धमकी? I love it बोल उसके होठों को छूते हुए बोला, आप केक कट कीजिए। फिर दोनों ने केक कट किया, थोड़ा बहुत खाना खाया और शैम्पेन की बोतल देखते हुए आराध्य बोला, ये ये क्या है, ये कौन पिएगा यार? रुद्राक्षी बोतल खोलते हुए, हम दोनों। आराध्य बोला, मीठी मजाक नहीं, हम बनारस के पंडित हैं, अच्छा थोड़े लगता है, हम अपने संस्कार और सभ्यता नहीं भूल सकते। वो बोले जा रहा था और रुद्राक्षी ने तब तक आधा से ज़्यादा गटक लिया।
आराध्य उसे देखकर बॉटल छीनते हुए, ये ये क्या किया यार? अगर किसी को पता चला तो क्या सोचेगा हमारे बारे में? रुद्राक्षी ने अब बचा हुआ उसके मुँह से लगा दिया। आराध्य एक बार में ही बचा हुआ सारा गटक गया। कुछ देर बाद दोनों ने डांस किया और थक कर बेड पर गिरते हुए आराध्य उसे देखकर बोला, इसके पहले भी तुमने ड्रिंक किया था क्या कभी? रुद्राक्षी ने उसे देखते हुए हाँ में गर्दन हिला दिया। आराध्य उसके सर पर हल्का सा मारते हुए बोला, आज के बाद तुम दोबारा कभी नहीं पियोगी, दिस इज़ लास्ट. रुद्राक्षी उसे देखते हुए उसके चेहरे और होठों को छूते हुए बोली, आप दूर नहीं जाओगे तो नहीं पीऊँगी। आराध्य अब उसे अपने पास खींचते हुए बोला, कभी नहीं जाऊँगा, महादेव की कसम। कुछ देर बाद दोनों ऐसे ही एक दूसरे के बाहों में सो गए। सुबह आठ बजे की दोनों की फ़्लाइट थी डायरेक्ट, तो दोपहर तक दोनों घर आ गए। रास्ते में थक गए थे तो नंदिनी ने दोनों को फ़िलहाल के लिए आराम करने के लिए भेज दिया। अवंतिका अविरल के साथ डॉक्टर के पास गई थी, उसका भी आठवां महीना चल रहा था तो अब दिक्कत ज़्यादा बढ़ गई थी। डॉक्टर ने सावधानी रखने, मेडिसिन और कुछ फॉर्मेलिटी करने के बाद उन्हें घर भेज दिया। शाम को आराध्य रुद्राक्षी के साथ पूरा फैमिली बैठकर चाय पी रही थी। अब सबको बस अवंतिका के बेबी आने का इंतज़ार था। दूसरे दिन रुद्राक्षी, शालिनी, संतोष जी और सबसे मिलकर वापस अपने दूसरे घर मतलब आराध्य के घर आ गई। तीन चार दिन बाद उसने अपना ऑफिस ज्वाइन कर लिया क्योंकि काम काफ़ी बढ़ चुका था। धीरे धीरे वक्त बीत रहा था। एक महीने बाद सब हॉस्पिटल में थे और अवंतिका अंदर थी। सबसे ज़्यादा इन सब में कोई परेशान था तो वो थी रुद्राक्षी। वो अविरल से ज़्यादा चक्कर बाहर मार रही थी। आराध्य बोला, मीठी यार शांत हो जाओ, कुछ नहीं होगा, भाभी ठीक है और बेबी भी देखना जल्दी तुम्हारे हाथों में होगा, उसके बाद तुम सब कुछ भूल जाओगी। रुद्राक्षी उसे देखते हुए, आराध्य मुझे अपना बेबी नहीं करना, देखो ना कितना दर्द हुआ भाभी को, नहीं मुझे नहीं करना बेबी। आराध्य बोला, तो मत करो ना यार, मैं कौन सा बोल रहा हूँ तुमसे ये सब करने के लिए, बस तुम रिलैक्स करो, कुछ नहीं होगा। भाभी को बोल उसे गले लगा लिया। कुछ देर बाद नर्स बाहर आई और सबको देखते हुए बोली, बधाई हो, बेटी हुई है, और उसे लेकर आगे आई। नंदिनी रुद्राक्षी को देखते हुए, मीठी लो चाची बन गई, अब तो सबसे पहले इस पर तुम्हारा ही हक है। रुद्राक्षी ने उसे देखा, टावल के बीच में एकदम सफ़ेद किसी झाग की तरह रेड होठ और आंखें बंद थी। रुद्राक्षी आराध्य के सीने से लगते हुए रोने लगी। आराध्य उसके सर पर हाथ फेरते हुए बोला, मीठी क्या हुआ है? नंदिनी बच्चे को पकड़ते हुए बोली, आराध्य बाहर ले जाओ, कुछ देर बाद लाना, सबको डराने वाली आज खुद डर गई है। आराध्य के साथ साथ आज सबको उसकी हालत पर हंसी आ रही थी। कुछ देर बाद आराध्य उसे वापस अंदर लाया। अब वो काफ़ी रिलैक्स थी। नंदिनी उसके पास आते हुए, अभी भी लेना है या?
रुद्राक्षी ने जल्दी से हाँ में सिर हिलाकर अपना हाथ आगे कर दिया तो नंदिनी बच्चे को अपने गोद से उसके गोद में डाल दी। अब वो उसे लेकर आराम से बेंच पर बैठकर उसे देखने लगी। अब शालिनी, संतोष जी और बाकी सब लोग भी आ चुके थे। सबने रुद्राक्षी के बारे में सुना तो कुछ देर के लिए यकीन ही नहीं हुआ, ये उनकी बेटी है या फिर वापस से बदल गई है। अंकुर आराध्य के पास आते हुए बोला, एक काम करो, माँ और बाप तुम ही बन जाना, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा मीठी बच्चे के लिए मानने वाली है। आराध्य उसे घूरते हुए बोला, ये शुभ काम तुम ही शुरू क्यों नहीं कर देते? बोलकर रुद्राक्षी के पास चला गया, जहां वो बच्चे के साथ अब आराम से खेल रही थी। चार दिन बाद अवंतिका और बच्ची को लेकर सब घर आ गए। घर को पूरा फूलों से सजाया गया, जगह जगह बैलून भी लगे हुए थे। एकदम यूनिक स्टाइल में दोनों का वेलकम किया गया। रुद्राक्षी के सभी दोस्त भी काम में लगे हुए थे। शालिनी, संतोष जी भी सुबह ही आ गए थे। बाकी मेहमानों से पूरा घर भरा हुआ था, इसलिए किसी को एक मिनट की भी फुर्सत नहीं थी। आराध्य ने सुबह से रुद्राक्षी की एक झलक भी नहीं देखी थी, वो बाहर मेहमानों में बिजी था। कुछ देर बैठने के बाद अविला लवंतिका को बच्चे के साथ आराम करने उनके रूम में भेज दिया गया। सबके आने जाने में शाम हो गई और बाकी लोगों को जाने में रात को दस बज गए। रुद्राक्षी अभी भी किचन में नौकरों के साथ लगी हुई थी। नंदिनी ने देखा तो वो अभी भी सबको इंस्ट्रक्शन दे रही थी। नंदिनी ने देखा वो अभी भी सबको इंस्ट्रक्शन दे रही थी तो उसे देखते हुए बोली, मीठी बेटा, सुबह से आराम किया है या फिर चाची बनने की खुशी में सब कुछ त्याग दिया है? रुद्राक्षी बोली, माँ बस मैं जा ही रही थी, बस ये थोड़ा सा बचा है तो सोचा करवा दूँ, फिर चली जाऊँगी। नंदिनी बोली, अच्छा ठीक है, मैं देख लूँगी, अब तुम जाओ। रुद्राक्षी बोली, लेकिन माँ मैं। नंदिनी बोली, नहीं मुझे अब कुछ नहीं सुनना, तुम जाओ, वो भी अभी के अभी। रुद्राक्षी बोली, ठीक है जा रही हूँ, गुड नाइट बोलकर अपने रूम में चली गई। अंदर रूम में आराध्य आंखों पर हाथ रखकर सोया हुआ था। रुद्राक्षी ने एक नज़र उसे देखा, फिर चेंज करने चली गई। कुछ देर में बाहर आई तो आराध्य करवट लेकर सोया हुआ था। रुद्राक्षी बेड पर आकर उससे थोड़ी दूरी बनाकर लेट गई। कुछ देर बाद भी जब आराध्य के उसकी कोई प्रतिक्रिया नहीं आई तो उसने करवट लिया। इस बार रुद्राक्षी आंखें बंद कर चुकी थी। आराध्य उसे देखते हुए बोला, हम्म ये सही है, नाराज़ मैं हूँ और किसी को मुझे मनाना भी नहीं है। देख रहे हैं ना महादेव, शादी के बाद लोग कितना बदल जाते हैं कि पति बेचारा सुबह से एक झलक के लिए तरसा जा रहा है और यहाँ तो जैसे किसी को कुछ पड़ी ही नहीं है। रुद्राक्षी अब आंखें खोलते हुए बोली, अच्छा तो आपको बताना चाहिए ना कि आप नाराज़ हैं, मुझे तो लगा आप थक कर सो गए होंगे। अगर पता होता आप नाराज़ हैं तो मैं ज़रूर कुछ एफर्ट डालती आपको मनाने के लिए। वैसे आप कैसे मानना पसंद करेंगे? आराध्य वापस से सोते हुए बोला, ये तो आपको पता होना चाहिए, मैं क्यों बताऊं? रुद्राक्षी बोली, हम्म ओके बोल उसे सीधा करते हुए बोली, अब आप मेरी तरफ देखेंगे तभी ना मनाऊंगी मैं, ऐसे मुंह फुलाकर दूसरी तरफ देखेंगे तो फिर कैसे मनाऊंगी मैं? वैसे जब आप गुस्सा होते हैं ना तो मन तो करता है।
आराध्य घूमते हुए बोला, क्या करता है? रुद्राक्षी बोली, वही, आप समझ जाओ। आराध्य बोला, नहीं, मुझे नहीं समझना, बताकर दिखाना पड़ेगा। रुद्राक्षी अब उठकर दूर जाने लगी। आराध्य उसका हाथ पकड़कर, ये क्या है? रुद्राक्षी बोली, आप ही ने तो बोला करके दिखाओ तो दिखाने दीजिए। आराध्य ने कुछ सोचकर उसका हाथ छोड़ दिया तो वो जाकर सामने सोफे पर आंखें बंद करके लेट गई। आराध्य झल्लाते हुए बोला, मीठी, ये क्या है यार? रुद्राक्षी बोली, आपने बोला करके दिखाने को तो दिखा रही हूँ। जब आप गुस्सा होते हैं तो मेरा मन यही करता है कि सोफे पर आकर सो जाऊँ, फिर सुबह देखा जाएगा। कौन सा आप पड़ोसी हो जो रूठ जाओगे तो वापस नहीं आओगे, आना तो आपको यहीं पर है, तो आराम से मनाती रहूँगी। आराध्या उठकर उसे सोफे पर से उठाकर बेड पर पटकते हुए बोला, अच्छा, एक तो सुबह से ना एक नज़र देखा ना मेरे पास आई, और अभी भी सोफे पर सोने का मन है, अब तो सोना भूल जाओ, चलो गलती किया है तो अब सज़ा के लिए तैयार हो जाओ। वैसे भी बेबी के आने के बाद तो तुमने उसके चाचू की तरफ देखा भी नहीं। बोलते हुए अपना टी शर्ट उतार कर बेड पर फेंकते हुए बोला, अभी भी कुछ कहना है? रुद्राक्षी ने पहले हाँ में सिर हिलाया, लेकिन जैसे ही आराध्य उसके नज़दीक आया उसने जल्दी से आंखें बंद कर लिया। आराध्य उसके एकदम करीब आकर बोला, मीठी देखो मेरी तरफ। रुद्राक्षी सर जल्दी से ना में हिलाते हुए बोली, टी शर्ट पहनिए। आराध्य मुस्कुराते हुए बोला, अच्छा तो आपको मुझे ऐसे देखकर कुछ कुछ होता है जो नहीं देखना, कोई बात नहीं, मैं ऐसे ही सो जाता हूँ। वैसे भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है टी शर्ट खोलकर सोने में, लेकिन रात को आप मेरे पास बिल्कुल मत आइएगा मिसेज पुरुषोत्तम। बोल उसके बगल में लेट गया और उसके एक्शन का इंतज़ार करने लगा। रुद्राक्षी ने आंखें खोल कर देखा तो आराध्य उसे ही देख रहा था। फिर जब उसकी नज़र उसके खाली सीने पर पड़ी तो हाथ पैर जैसे ठंडे पड़ गए। आराध्य उसे देखते हुए बोला, तो अब क्या ख्याल है? रुद्राक्षी बोले, आ आप मुझे परेशान कर रहे हैं। आराध्य बोला, और सुबह से मुझे किसने किया था, ज़रा बता सकती हैं आप मुझे? रुद्राक्षी बोली, ओके सॉरी, अब से ध्यान रखूँगी। आराध्य बोला, लेकिन आज मुझे ऐसे ही सोना है, जिसको खुद पर कंट्रोल नहीं है वो अपना देखे, और मेरी तरफ से आज की उसकी यही सज़ा है। रुद्राक्षी उसे देख रही थी, चेहरे के एक्सप्रेशन बदल रहे थे। अब वो उठने को हुई, लेकिन आराध्य ने उसके कमर से पकड़कर अपने पास खींच लिया। दोनों के धड़कनों का हाल बेहाल था, जो कि दोनों को पता था, इसलिए दोनों शांत थे। कुछ देर बाद रुद्राक्षी उसे देखते हुए बोली, I love you. आराध्य बोला, I love you to, अब सो जाओ। रुद्राक्षी उसे वैसे ही देखते हुए बोली, और आपको लगता है आपको ऐसे देखकर मैं सो सकती हूँ? आराध्य उसे देखकर अब जल्दी से टी शर्ट उठाने को हुआ, लेकिन रुद्राक्षी ने उसके सीने पर अपने होठ रख दिए।
लेकिन।
आराध्य के हाथ वहीं रुक गए, आंखें अपने आप बंद हो गई। वो इस एहसास को आज फिर से जी लेना चाहता था जो कि उसने कितने दिनों से मिस किया था। कुछ देर बाद दोनों अपनी दुनिया में मस्त थे। अब यहाँ ना कोई शिकायत थी और ना ही कोई नाराज़गी। कुछ दिन ऐसे ही सबका खुशी खुशी बीत गया। नामकरण में भी सबने खूब सारी मस्ती किया। रितिका ने बच्ची का नाम अरवी रखा। सब खुश थे और सबकी लाइफ आराम से अब आगे बढ़ रही थी।
अब किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं थी। आराध्य और रुद्राक्षी भी अपने लाइफ में इतना खुश थे कि बाकी दुनिया को तो जैसे खुद की आंखों से देखने लगे थे। मतलब हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ हों। यह कहानी आपको कैसी लगी आप मुझे अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। उम्मीद करती हूँ कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं एक और प्यारी सी कहानी के।